कोटा से आ रही बड़ी खबर के साथ और अपडेट भी आप इस मामले में जान लीजिए कि अगवा छात्रा के इस मामले में नया मोड़ सामने आया है। पुलिस ने बड़ा खुलासा किया है और कहा है कि छात्रा कोटा के किसी कोचिंग में नहीं पढ़ रही थी, ना ही पीजी में, ना ही हॉस्टल में रहने की कोई सबूत मिले हैं। पुलिस के मुताबिक कोचिंग से जो भी मैसेज परिजनों को भेजे गए हैं, असल में वो मैसेज Coaching Centre से नहीं बल्कि छात्रा ने अपने मोबाइल फोन से भेजे थे। लड़की पिछले 2 दिनों से लापता है। लड़की कहाँ है अब तक कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। कोटा पुलिस की ओर से छात्रा के बारे में को जानकारी देने वाले को 20,000 का इनाम भी घोषित किया गया है। छात्रा की तलाश और आरोपियों को पकड़ने के लिए अलग अलग पुलिस टीमों का गठन किया गया है। दिल्ली और इंदौर भी टीम को भेजा गया है और किडनैपर ने छात्रा के पिता से 30 लाख रुपए फिरौती मांगी है। रुपए नहीं देने पर छात्रा को जान से मारने की धमकी दी है। और इस पूरे मामले पर कोटा शहर एसपी अमृता दुहन ने कहा है कि पुलिस की शुरुआती जांच में जो तथ्य मिले हैं उसके मुताबिक छात्रा का कोटा में किसी कोचिंग संस्थान में दाखिला नहीं हुआ था और ना ही वो कोटा के किसी हॉस्टल या पीजी में रह रही थी। पुलिस की माने तो फिलहाल ये भी स्पष्ट नहीं हो सका है कि छात्रा का अपहरण कोटा से हुआ है या किसी और जगह से हुआ है।
देखिए, हमें कल शाम को शिवपुरी की पुलिस विभाग से मुझे सूचना मिली थी और उन्होंने बताया कि वहाँ पर जो रघुवीर धाकड़ जी हैं शिवपुरी के रेजिडेंट, उनके पास उनकी जो बेटी है वो इधर कोचिंग में, कोटा में कोचिंग कर रही है और उनके पास कुछ फोटोग्राफ्स और धमकी भरे वाले मैसेज आए हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि आपकी बेटी को हमने अगवा कर लिया है, आप हमारे खाते में ये जो खाता नंबर दिया और उस खाते में आप 30 लाख रुपए तुरंत जमा कर दो। इस बात की गंभीरता को देखते हुए तुरंत टीम्स गठित की गई, टीम्स रवाना की गई और फील्ड में आसूचना संकलन के लिए भेजी गई।
तो क्या कहना है इस मामले में पुलिस का, वो आप सुन रहे थे। तो देखिए, अपहरण का ये पूरा मामला है और इस मामले की जो गुत्थी है वो सुलझने के बजाय बल्कि उलझती ही जा रही है। आपको बताते चलें कि छात्रा के अपहरण मामले में मोड़ इस रूप में सामने आया है कि छात्रा जिस पीजी में रह रही थी वहां उसके होने की कोई रजिस्ट्रेशन नहीं मिला है कि वो वहीं रह रही थी। कोचिंग संस्थान में जहां पर रहकर वो पढ़ाई करने के बाद परिवार वाले कह रहे हैं उसमें उसका कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है। इसके अलावा आपको बताते चले कि किडनैपिंग कहाँ से हुई है ये भी जानकारी सामने नहीं आई है, ये भी स्पष्ट नहीं हुआ है। पुलिस की ओर से ये भी कहा गया है।
तो Coaching Centre में पढ़ने के सबूत नहीं है, पीजी हॉस्टल में रहने की भी कोई सबूत नहीं है। अब ये जो व्हाट्सएप चैट आपको दिखा रहे हैं, ये पिता के नंबर पर भेजी गई है व्हाट्सएप चैट किडनैपर की ओर से। आप देख पाएंगे लिखा गया है कि बैंक डिटेल भेजो लेकिन समय तो चाहिए, पैसे की व्यवस्था के लिए पिता की ओर से लिखा गया है। फिर देखिए नीचे क्या लिखा है इसमें कि 30 लाख रुपए अकाउंट में डालो और लड़की जिंदा ले लो, अगली फूटी लड़की के लिए बिना सिर की आएगी। ये फोटो जो है अब बिना सिर की भेजी जाएगी। ये भी किडनैपर की ओर से धमकी दी गई है, 30 लाख रुपए फिरौती की मांग।